Hi friends, Rajesh here from Technobuzznet. तो फाइनली जो है इंडिया के अंदर जो है Samsung Galaxy S10 series के लिए जो है one U I 3.0 का जो Android 11 beta update जो है वो ऑलरेडी रिलीज हो चुका है, जिसको हम आज अपने फ़ोन के अंदर यूज़ कर रहे हैं। तो मैं आपको बताऊंगा क्या नए फीचर्स आपको इसके अंदर देखने को मिलते हैं। तो आज का ये वीडियो उसी के ऊपर, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो इस टाइम पे हम जो फ़ोन यूज़ कर रहे हैं वो है Samsung Galaxy S10 Plus, जिसमें आप देख पा रहे होंगे वन you I version जो है वो है 3.0, आपको एंड्रॉइड वर्जन 11 के साथ यहाँ पे देखने को मिला है। अगर हम उसके चेंजेस की बात करें तो कुछ चेंजेस मैं आपको बता देता हूँ उसके अंदर क्या क्या नए चेंजेस जो है आपको इसके अंदर देखने को मिले हैं, जो कि मैं आपको इसके अंदर बताने वाला हूँ। आप देख पा रहे होंगे लुक तो एज it is आपको वैसे ही देखने को मिलता है, बट अब इसके अंदर काफ़ी सारे नए फीचर्स को इंक्लूड किया गया है। जैसे कि आप जो है होम स्क्रीन के ऊपर किसी भी एप्लीकेशन को जिसमें विजेट्स को यूज़ कर सकते हैं, उसमें अब आपको यहाँ पे एक विजेट्स का पैनल देखने को मिलता है, जिसमें आपको काफ़ी सारे विजेट्स देखने को मिलते हैं। जिस भी विजेट को आप पसंद करेंगे उसको ऐड करके डायरेक्टली जो है अपने होम स्क्रीन के ऊपर ऐड कर सकते हैं। सपोज कीजिए कि आपको ये वाला विजेट पसंद है, ऐड कीजिए, उसके बाद जो है ऑटोमेटिकली जो है वो आपके पेज के ऊपर ऐड हो जाएगा। तो ये एक नया फीचर जो है आपको इसके अंदर देखने को मिला है। साथ ही साथ अब आपको डबल टैप टू स्लीप का ऑप्शन भी इसके अंदर देखने को मिल गया है, जो कि आप पहले आपको देखने को नहीं मिलता था। तो डबल टैप टू स्लीप और डबल टैप टू वेक जो है दोनों परफेक्टली काम कर रहे हैं इस टाइम पे आपके one U I 3.0 के अंदर। अगर आप नोटिफिकेशन पैनल को देखें तो अब आप देख पा रहे होंगे आपको जो है आप पीछे जो है एक ब्लर इफेक्ट जो है यहाँ पे दिया गया है, और साथ ही साथ जो नोटिफिकेशन पैनल है पूरा कंप्लीटली चेंज कर दिया गया है। पहले जो क्लॉक होती थी आपको टॉप साइड पे, आपको लेफ्ट साइड पे देखने को मिलती थी, अब उसको सेंटर में कर दिया गया है। साथ ही साथ जो मेनू के बटन जो है अब आपको टॉप राइट कॉर्नर पे देखने को मिलते हैं, जो, जो कि एक तरीके से जो है सिंगल हैंड पे यूज करने के लिए आपको काफी मुश्किल होगी इसको एक्सेस करने के लिए। पहले यहाँ पे ये नीचे होता था सेंटर में, तो आप इसको सिंगल हैंड यूज कर पाते थे, बट अब जो है इसको ऊपर कर दिया गया है और नोटिफिकेशन पैनल जो है कुछ आपको इस तरीके यहाँ पे अब देखने को मिलता है, जिसमें सेंटर में क्लॉक जो है दी गई है। तो ये कुछ चीज़ें आपको इसके अंदर देखने को मिली। एक ब्लर इफेक्ट आपको दिया गया है, क्लॉक सेंटर में कर दी गई है और मेनू बटन जो है टॉप पे कर दिया है। तो नोटिफिकेशन पैनल में आपको ये यहाँ पे कुछ चेंजेस देखने को मिले। अगर आप देखें तो एनिमेशन जो है बिल्कुल कंप्लीटली चेंज कर दिए गए हैं, आपको एक नए तरीके के एनिमेशन जो है अब यहाँ पे अपने फ़ोन पे देखने को मिलते हैं और काफ़ी स्मूथली जो है काम कर रहे हैं। आप देख पा रहे होंगे सभी के सभी एप्लीकेशन में जो है एनिमेशन कुछ आपको कुछ इस तरीके देखने को मिलता है और जेस्चर जो है आपको देख पा रहे होंगे जैसे आप स्लाइड करते हैं तो उसके अंदर भी आपको जो है काफ़ी अच्छी स्मूथनेस देखने को मिल रही है और परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी इस टाइम पे आपको आपके Samsung Galaxy S10 phone के अंदर देखने को मिलती है। अगर उसी तरीके से हम देखें तो सेटिंग का जो लेआउट है वो भी थोड़ा सा आपको यहाँ पे चेंज देखने को मिलेगा। जो सबसे अच्छा जो चेंज इन्होंने इसके अंदर किया गया है वो है सर्च के अंदर। सर्च के अंदर जो है अब आपको इसके अंदर जो है काफ़ी अच्छा जो है लुक देखने को मिलता है और सर्च जो है पहले से काफ़ी बेटर हो गया है और काफ़ी चीज़ों को आप जो है ईजिली अब यहाँ पे सर्च कर पाते हैं और सजेशंस भी आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं। तो ये भी एक नया फीचर जो है आपको इसके अंदर इंक्लूड किया गया है। काफ़ी टाइम से जो था सैमसंग के यूजर्स जो थे वॉल्यूम पैनल का जो है वेट कर रही थी, काफ़ी नए तरीके का वॉल्यूम पैनल को देखने को मिलेगा। तो फाइनली जो है अब वो वॉल्यूम पैनल जो है आपके फ़ोन के अंदर जो है यहाँ पे चेंज कर दिया गया है नए अपडेट के अंदर। तो ये देखिए कुछ इस तरीके का वॉल्यूम पैनल जो है आपको देखने को मिलता है, जो कि पूरा एंड्रॉइड 11 का फील देता है, जिसमें आप सारे टैब्स को यहाँ पे जाकर सर्च कर सकते हैं और इनको ईजिली यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं। तो वॉल्यूम पैनल जो है उसको भी एक तरीके से यहाँ पे चेंज कर दिया गया है।
ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर आपको काफ़ी सारी नई क्लॉक्स देखने को मिली है, जिसके बारे में बाद में बताऊंगा। अगर आप डबल टैप करते हैं तो कुछ इस तरीके की लॉक स्क्रीन जो है आपको देखने को मिलती है। इसके अंदर भी आपको काफ़ी सारी नई चीज़ देखने को मिली है। आप जैसे ही विजिट पर टैप करते हैं आपको कुछ इस तरीके सारे के सारे टैब्स जो है यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, जैसे music, next alarm, Bixby routines या डिजिटल वेलबींग जिसे आप बोलते हैं। सेटिंग्स में जाके आप इनको मैनेज भी कर सकते हैं, कौन कौन से ऑप्शंस को आपने इनेबल करना है उसको आप जो है लॉक स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे इनेबल भी कर सकते हैं। ये भी एक नया चेंज जो है आपको यहाँ पे लॉक स्क्रीन के अंदर देखने को मिला है। जो पहले के मुकाबले जो क्लॉक थी वो अब काफ़ी बोल्डर हो चुकी है और आपको एक अलग सा लुक जो है यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ चीज़ें तो आपको यहाँ पे देखने को मिली हैं। साथ ही साथ अगर आप कुछ और चीज़ों को देखें तो नोटिफिकेशन जो है पैनल आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का आपको एनिमेशन के साथ यहाँ पे देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी परफेक्टली काम कर रहा है, आपको एक अलग तरीके का लुक यहाँ पे देता है। इवन जो आपका जो फिंगरप्रिंट स्कैनर था उसका भी लुक यहाँ पे चेंज कर दिया गया है और पहले से काफ़ी स्मूथ है और काफ़ी परफेक्टली जो है इस टाइम पे काम करता हुआ आपको देखने को मिल जाता है। यही नहीं, लॉक स्क्रीन में और भी काफ़ी सारे चेंजेस किए गए हैं। अगर आप राइट साइड को स्वाइप करते हैं तो आपको डायनामिक लॉक स्क्रीन के अंदर अब आपको काफ़ी सारी और भी नई कैटेगरीज जो है यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं, जिसके थ्रू जो है ऑटोमेटिकली जो वॉलपेपर्स हैं आपके फ़ोन पे चेंज होते रहेंगे। तो ये भी एक नया फीचर जो है आपको इसके अंदर इस टाइम पे देखने को मिला है। तो जैसा कि मैंने बताया था कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर जो है अब आपको काफ़ी सारे जो है नई क्लॉक्स यहाँ पे देखने को मिलती हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हो काफ़ी सारी क्लॉक्स देखने को मिलती हैं। आप इनके फॉन्ट स्टाइल जो है यानी कलर स्टाइल को आप इजीली यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जो भी कलर आपको चाहिए उसको आप यहाँ पे इजीली सेटअप कर सकते हैं। इवन आपको और भी इसके अंदर काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे जी I F के। आप अपनी गैलरी से भी किसी जी I F को यूज़ कर सकते हैं या फिर थीम स्टोर से जाके किसी भी जी I F को जो है डाउनलोड करके उसको अपनी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले स्क्रीन पे आप सेटअप कर सकते हैं। तो ये भी एक नया फीचर जो है अब आपको आपके फ़ोन के अंदर one U I three point zero के जरिए देखने को मिलता है। नेक्स्ट चेंज जो आपको देखने को मिला है वो आपके फ़ोन डायलर के अंदर। Phone dialer as it is वैसा ही है, बट इसके अंदर काफ़ी सारी जो है नई चीज़ें इंप्लीमेंट की गई हैं। अगर आप मेनू पे जाएँ तो मेनू पे जाके अगर आप सेटिंग्स पे जाते हैं, सेटिंग्स में जो है अब आपको कॉल बैकग्राउंड का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें आप जो है बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं अपनी गैलरी से किसी भी बैकग्राउंड को, कलर्स को आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। इवन जो आपका लेआउट है उसको भी आप चेंज कर सकते हैं कि आपको लेआउट किस तरीके चाहिए। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे अभी आपको कुछ इस तरीके का लेआउट देखने को मिलेगा। अगर आप उसको चेंज कर देते हैं तो आपका जो लेआउट जो है कंप्लीटली कुछ इस तरीके का यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। तो ये भी जो है एक कॉल बैकग्राउंड के अंदर जो है एक नया चेंज जो है यहाँ पे किया गया है। इवन जो आपके जो मैसेज इनबॉक्स है उसके अंदर भी जो है अब आपको मेनू के अंदर जो है रिसाइकल बिन का एक ऑप्शन मिलता है। जो भी डिलीटेड मैसेज होते हैं थर्टी डेज के अंदर वो आप यहाँ से जाके रिसाइकल बिन से उनको रिस्टोर भी कर सकते हैं। तो मैसेज पैनल के अंदर भी ये एक आपको नया चेंज यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब कैमरे की बात करें जाए तो कैमरे के अंदर जो है छोटे मोटे कुछ नए फीचर्स को इंक्लूड किया गया है और गैलरी के अंदर भी काफ़ी सारे जो है ऑप्टिमाइजेशन किए गए हैं। काफ़ी सारे नए फीचर्स जो है आपको गैलरी के अंदर यहाँ पे देखने को मिलते हैं। कैमरा इस टाइम पे परफेक्टली काम कर रहा है और गैलरी में आपको काफ़ी सारे नए फीचर्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि एंड्रॉइड 11 के अंदर जो है नोटिफिकेशन के अंदर काफ़ी सारे चेंज किए हैं, उसी तरीके से one U I three point zero में आपको ब्रीफ और डिटेल दो तरीके की नोटिफिकेशन यहाँ पे देखने को मिलते हैं कि आपको ब्रीफ चाहिए या डिटेल वर्जन चाहिए, उसको आप यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं। इवन आप इसकी पॉपअप सेटिंग्स में जाके इनको मैनेज भी कर सकते हैं। अगर आप इसकी एडवांस सेटिंग्स में जाएंगे तो एडवांस सेटिंग्स में जो है अब आपको जो है नोटिफिकेशन हिस्ट्री भी देखने को मिलती है, जिसको इनेबल करने के बाद जो भी नोटिफिकेशन आते हैं आपको उन सब की हिस्ट्री को आप जो कि यहाँ पे इजीली चेकआउट कर सकते हैं। तो ये कुछ चेंजेस जो है आपको यहाँ पे इसके अंदर देखने को मिलते हैं। इस टाइम पे जो है बीटा वर्जन के ऊपर है, आप इसको एडीबी साइड लोड या फिर किसी एसडी कार्ड के थ्रू जो है अपने फोन के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है इंडियन यूजर्स के लिए, जहां से आप इसको एडीबी साइड लोड के थ्रू यानी फास्ट बूट कमांड के थ्रू भी फ्लैश कर सकते हैं, या फिर आपके पास कोई एसडी कार्ड है तो रिकवरी मोड में जाके एसडी कार्ड के थ्रू भी अपने फोन के अंदर फ्लैश कर सकते हैं। परफॉर्मेंस इस टाइम पे काफ़ी अच्छी है, कोई ज़्यादा बग्स तो मुझे भी देखने को नहीं मिले हैं। हाँ, मगर फीचर्स वाइज देखा जाए तो one U I three point zero जो है काफ़ी इंप्रूव कर दिया गया है। नोटिफिकेशन मुझे पैनल काफ़ी अच्छा लगा है और लॉक स्क्रीन के अंदर जो काफ़ी सारे जो नए विजेट्स और नए ऑप्शंस आपको देखने को मिले हैं वो काफ़ी अपीलिंग से लुक आपके फ़ोन की लॉक स्क्रीन पर देते हैं। तो बस ये छोटा सा वीडियो one U I three point zero के ऊपर बेस्ड था, जिसको हमने अपने गैलेक्सी एस टेन प्लस के अंदर यूज़ करें। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.